नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। बिहार में नीतीश कुमार ने नौवीं बार मुख्यमंत्री की कुर्सी तो हड़प ली, लेकिन नीतीश कुमार को लालू प्रसाद यादव का परिवार एक एक करके कई बड़े झटके देते हुए नजर आ रहा है। पहले तेजस्वी यादव का बयान सामने आता है जब नीतीश कुमार की पोल खोलते हुए नजर आते हैं और ये कहते हैं कि जब वो आरजेडी के साथ जुड़ते हुए नजर आए थे, आरजेडी के साथ देखे गए थे, जब महागठबंधन था तब वो मेरे माता-पिता के सामने रोते हुए नजर आए थे। तेजस्वी यादव ने कहा कि rabri devi से माफी मांग रहे थे, लालू प्रसाद यादव से माफी मांग रहे थे कि वो एनडीए के साथ नहीं जाएंगे, मर जाएंगे लेकिन नहीं जाएंगे। लेकिन नीतीश कुमार ने फिर से पाला पलट लिया, जिस पर तेजस्वी यादव अब आग बबूला होते हुए नजर आए। जहां तेजस्वी यादव ये ऐलान कर रहे हैं और ऐलान कर रहे हैं लोकसभा चुनाव में नीतीश कुमार की हार का, तो वहीं दूसरी तरफ rabri devi जो बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री भी हैं, लालू यादव की पत्नी भी हैं, तेजस्वी यादव की मां भी हैं, और ऐसे में देखा जाए तो उन्हें एक बड़ी जिम्मेदारी यहां पर मिलती हुई नजर आ रही है। दरअसल आपको ये बता दें कि rabri devi को यहां पर नेता प्रतिपक्ष के रूप में चुना गया है, यानी कि विधान परिषद में विपक्ष के तौर पर नेता वो चुनी गई हैं। यहाँ पर विधान परिषद में बात करें तो चुनाव होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर हर दो साल में सीटें खाली होती हुई नजर आती हैं। अ, विधान परिषद में कुल मिलाकर 75 सीटें हैं और जिसमें से 27 जनप्रतिनिधियों का चुनाव यहाँ पर हर दो साल में होता हुआ नजर आता है और दो साल में यहाँ पर सीटें खाली होती हैं, जिसमें से अब 11 सीटें यहाँ पर खाली होती हुई नजर आ रही हैं और जिसमें से 6 मई को यहाँ पर प्रत्याशियों का, पार्षदों का कार्यकाल पूरा हो जाएगा। इसके लिए यहाँ पर चुनाव होता हुआ नजर आएगा, जिसके लिए यहाँ पर, अ, rabri devi को यहाँ पर विपक्ष के तौर पर एक बड़ा नेता के रूप में उन्हें आगे किया गया है। इतना ही नहीं, यहाँ पर मुख्य सचेतक के रूप में, अ, एमएलसी सुनील कुमार को यहाँ पर आगे किया गया है। तो एक बड़ी जिम्मेदारी यहाँ पर rabri devi समेत और यहाँ पर कई पार्षदों को आरजेडी की तरफ से दी गई है और rabri devi इस भूमिका निक-, भूमिका को निभाते हुए कई बड़ी जिम्मेदारियों को और भी संभालती हुई नजर आएगी। इस मुद्दे को लेकर आपका क्या कहना है? क्या वाकई rabri devi की इस जिम्मेदारियों के साथ आरजेडी मजबूती के साथ आगे बढ़ती हुई नजर आएगी? क्या लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।